नमस्कार, Political बाबा में आपका स्वागत है। मैं हूं Manoranjan Bharati. आज चर्चा करेंगे हरियाणा कांग्रेस की। हरियाणा कांग्रेस में एक मज़ेदार स्थिति बनी हुई है। सबको लगता है कि अगले साल जो हरियाणा में चुनाव होने जा रहे हैं उसमें कांग्रेस बहुत अच्छा प्रदर्शन करेगी और सत्ता पर भी काबिज हो सकती है। Bhupinder Singh Hooda जो कि सबसे बड़े नेता हैं, उनके हाथ में एक तरह से कमान है। कांग्रेस जो विधायक दल के नेता हैं वो और वरिष्ठ भी हैं, लेकिन ये कहानी इतनी आसान नहीं है। ये कहानी है हरियाणा में SRK की। आजकल SRK का ज़माना चल रहा है, जवान जो है सुपर डुपर हिट हो गई है। तो एक SRK जो है हरियाणा में भी है। ये SRK हैं कौन? ये हैं रणदीप सुरजेवाला, कुमारी शैलजा और चौधरी किरण सिंह। इनको SRK नाम दिया गया है। ये तीन बनाम भूपेंद्र सिंह हुड्डा की कहानी जो है वो है हरियाणा में कांग्रेस की कहानी। वैसे तो देखा जाए तो ऐसा लगेगा कि इस बार के चुनाव में जो हालात बन रहे हैं उसमें कांग्रेस के लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन क्या ये SRK बनाम हुड्डा की लड़ाई से कांग्रेस के लिए एक बार फिर से वो जीती हुई बाजी कहीं पलट ना जाए, इस तरह की बातें राजनीतिक हलकों में हरियाणा की राजनीति पर नज़र नज़र रखने वाले लोग लगातार कह रहे हैं। अब हरियाणा कांग्रेस की स्थिति क्या है आपको बता दूं। अभी जो है हरियाणा में पिछले पंद्रह सालों से कोई भी स्थानीय निकाय में कोई भी संगठन खड़ा नहीं हो पाया है। इसके इसका मतलब क्या हुआ, कोई जिला अध्यक्ष नहीं बन पाया है, कोई ब्लॉक अध्यक्ष बनना था वो नहीं बन पाया। ये सारे चीज़ ये सारी चीज़ें जो है वो संगठन के लिए बेहद ज़रूरी होती हैं। अब अब ये कहा जा रहा है कि ये आपसी झगड़ों के बीच हर बार जो है ये काम जो है रुक जाता है। चाहे हुडा के ज़माने से बात करें, जब फूलचंद मुलाना प्रदेश अध्यक्ष होते थे, उसके बाद अशोक तंवर जो है वो प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए, उसके बाद कुमारी शैलजा बनाई गई, अब जो है उदय भान को अध्यक्ष बनाया गया है, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा के आदमी या उनके गुट के आदमी है। जाट और दलित का कॉम्बिनेशन ये लेकर के हरियाणा में कांग्रेस चलती है और उसमें उन्होंने सफलता भी पाई है। तो इस बार भी भूपेंद्र सिंह हुड्डा और उदय भान के साथ बाकी नेताओं को जोड़ने की कोशिश हो रही है। अब दिक्कत ये है कि ये जो तीन नेता हैं वो कुमारी शैलजा और रणदीप सुरजेवाला, ये हरियाणा की राजनीति में दखल रखते हैं, दिल्ली की राजनीति में भी दखल रखते हैं। यही वजह है कि रणदीप सिंह सुरजेवाला के पास दो राज्य के प्रभारी हैं, वो राज्यसभा में खूब भी जीत के आए हैं, दो राज्य के प्रभारी हैं। कर्नाटक जहां पे कि कांग्रेस जीती उनका श्रेय उनको दिया गया और अब मध्य प्रदेश का भी उनको प्रभारी बना दिया गया है। जबकि कुमारी शैलजा को छत्तीसगढ़ का प्रभारी बनाया गया, महासचिव बनाया गया, वहाँ भी चुनाव होने हैं। तो और साथ में जो है चौधरी किरण चौधरी भी हैं, जो जिनका भी काफ़ी प्रभाव है और इनके खिलाफ जो है हुडा साहब जो है भूपेंद्र सिंह हुडा हैं और यही लड़ाई चलती आ रही है। अब दिक्कत ये है कि इन तीनों के अपने अपने जो क्षेत्र हैं, ये चाहते हैं कि जो आला कमान है वो टिकट की बंटवारी या जिम्मेवारी की बंटवारी करे तो हरियाणा को तीन भागों में बांट दे पहले, उसके बाद तीन क्या कहें चार भागों में बांट दे। शैलजा चाहती है कि सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, अम्बाला और यमुनानगर का इलाका उनको दे दिया जाए। सुरजेवाला चाहते हैं जींद, नरवाना, करनाल, कुरुक्षेत्र और कैथल उनको दे दिया जाए। किरण चौधरी चाहती हैं तोशाम, दादरी, महेंद्रगढ़, भिवानी उनके नाम कर दिया जाए और बाकी रोहतक, सोनीपत, ये पानीपत, ये सब का इलाका जो है वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा के पास रहेगा। तो क्या इस तरह इस ढंग से बंटवारा हो पाएगा? पिछले दिनों जब ये बात राहुल गांधी को कही गई कि जो प्रभारी हैं वो बनाए गए दीपक बाबरिया, कि वो उनको इसलिए राहुल गांधी ने बनाया था कि वो अपने ढंग से काम करते हैं, किसी के दबाव में, स्थानीय नेताओं के दबाव में नहीं आते हैं। वो जो है ब्लॉक स्तर से लेकर के ऊपर तक संगठन जो है वो उनको खड़ा करेंगे। जब लेकिन राहुल गांधी को मालूम चला कि अभी तक संगठन नहीं बन पाया है तो वो उनको बड़ा आश्चर्य हुआ, क्योंकि दीपक बाबरिया ने हर जगह जो है बाईस प्रभारी जो है अलग अलग जगह नियुक्त कर दिए थे और उन बाईस प्रभारी के पीछे दो दो लोग लगा दिए गए थे और उनसे रिपोर्ट मांगी थी, क्योंकि ये ये बाईस जगहों पे जो प्रभारी नियुक्त किए गए थे और ये दो दो लोग जो लगाए गए थे वो सब बाहर के आदमी थे, हरियाणा के नहीं थे। अब उनकी रिपोर्ट देने के बाद क्या हुआ ये अभी तक पक्का नहीं हो पाया है। चुनाव की तैयारी कैसे होगी ये अभी तक पक्का नहीं हुआ है। तो ये सारी चीज़ें जो है घूम फिर के बात वहीं पर अटक पर अटक आ रही है कि 2024 के जो अंत में ये चुनाव होना है उसमें पिछली बार की तरह इस बार भी कांग्रेस की ट्रेन कहीं छूट न जाए, जो सत्ता की गाड़ी है कहीं छूट न जाए। और क्योंकि ये तो चार नेताओं हैं उनके बीच आपस में बनती नहीं है। बनती क्यों नहीं है? क्योंकि इस, इसकी एक पृष्ठभूमि भी है। हरियाणा की राजनीति यदि कांग्रेस में देखें तो एक बार एक जब भजनलाल सबसे बड़े नेता होते थे तो उनके खिलाफ हुडा भी इसी तरह से जो है वो लड़ाई करते थे या फिर संघर्ष करते थे, अप, अपने हक के लिए लड़ते थे। उस वक्त जो है बाकी नेता जो है इनके पीछे खड़े होते थे। अब हुडा हैं तो बाकी नेता जो है उनसे अपने हक की लड़ाई के लिए वह जो है संघर्ष कर रहे हैं। तो इस हक की लड़ाई तो ठीक है, लेकिन क्या इससे चुनाव जो है उस पर असर पड़ेगा? क्या इससे भीतरघात हो सकता है? भीतरघात के पीछे तर्क ये दिया जा रहा है कि इन नेताओं को लगता है कि हुडा जो है, भूपेंद्र सिंह हुडा, उन्होंने हरियाणा में अपने बेटे सांसद दीपेंद्र हुडा को आगे करने की जो है योजना बना रखी है। वही बात इन तीनों को पसंद नहीं आ रही है। हालांकि दीपेंद्र भी जो है काफ़ी मेहनती हैं, भूपेंद्र हुडा जो है बड़े हुडा, उनका उनकी अच्छी पकड़ है। यदि इस चुनाव में ये सभी नेता एक नहीं होते हैं तो वही कहते हैं ना, तीन तिगारा खेल बिगाड़ा, यही कांग्रेस का हाल कहीं ना हो जाए, क्योंकि इस बार बहुत अच्छा मौका हरियाणा में बनता दिख रहा है कांग्रेस के लिए। लेकिन आला कमान के पास सबसे बड़ी चुनौती है कि इन सभी नेताओं को एक साथ बैठाए और इनमें एका कराए। यदि एका नहीं होता, क्योंकि हर बार देखने को आता है जहाँ भी कोई मीटिंग होती है इनके इन तीन नेताओं के समर्थक जाते हैं, नारेबाजी करते हैं, हल्ला शोरगुल होता है और वो मीटिंग डिस्टर्ब हो जाती है। ऐसे में कांग्रेस की नैया कैसे पार लगाएगी लगेगी, इस इसका ध्यान जो है कांग्रेस आला कमान को रखना है, खड़गे साहब और राहुल गांधी को रखना है कि वो इन चारों नेताओं के बीच में एक तरह से सामंजस्य बैठा दे, उनके काम के काम का बंटवारा करा दे। एक क्लियर क्लियर लाइन होनी चाहिए कि ये इस चीज़ पर कांग्रेस आगे बढ़ेगी, वरना कांग्रेस की का हाल हरियाणा में वही हो सकता है जो पिछले दो चुनाव में देखने को मिला। पिछले चुनाव में तो सरकार बनाते बनाते रह गई, कुछ सीटें कम पड़ गई और जेजेपी जो है वो बीजेपी के साथ चली गई, क्योंकि हालांकि जेजेपी की पहली चॉइस जो है कांग्रेस थी, क्योंकि उनको लगता था कि उनको एंटी इनकम्बेंसी वोट मिला है, लेकिन जो बाजी बीजेपी ने मार दी। इस बार कहीं ऐसा ना, फिर से ऐसा ना हो जाए, इसको देखते हुए ज़रूरत है राहुल गांधी और खड़गे को जल्दी से हरियाणा के बारे में सोचें और SRK को मनाएं। यदि SRK नहीं मानते हैं तो वो कांग्रेस के लिए बड़ा सिर दर्द साबित हो सकते हैं। Political बाबा में इतना ही। Manoranjan Bharati को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।